Hello everyone, welcome back to channel. तो फ्रेंड्स, आज जो टिप्स लेकर आई हूँ ना, वो बहुत ही ज़्यादा काम की हैं। आपके घर में सुख शांति भी बना के रखेंगे, आपके बहुत सारे पैसों को भी बचाएंगे और ये टिप्स आपके कामों को बहुत ज़्यादा आसानी से करके देंगे। तो वीडियो पूरी देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहली टिप है हमारी shwetar को लेके। तो shwetar में ना अक्सर करके रोए आ जाते हैं, खासकर बच्चों के shwetar में, क्योंकि वो ना कभी-कभी पहन के सो जाते हैं। तो आपको इन रोओं को कैसे निकालना है, ये देखिए इस तरीके का रेज़र सभी के घर में होता है। तो चाहे आप इस वाले से करके देख लीजिए, यहाँ पर देखिए मैं थोड़ा सा आपको करके दिखा देती हूँ। तो आप इसे करेंगे ना तो दो ही तीन बार आप इसे लगाएंगे और बहुत ही बढ़िया से ये साफ़ हो जाएगा और साथ ही साथ इसमें शाइन भी आ जाएगी। ये देखिए इस तरीके से साफ़ हो गया है ना। और आप अब आप जो है मैं आपको इस दूसरे वाले से भी करके दिखा देती हूँ। तो इससे तो उतना अच्छा नहीं होता है जितना कि ब्लेड वाले से होता है, लेकिन हाँ इससे भी निकलता है। ये देखिए, तो आप दोनों को ही ट्राई कर सकते हैं और मैं आपको बैक पर करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पे क्या होता है, जहाँ तक आप लगाएंगे ना ऊपर से नीचे तक, वहाँ तक के रोए निकल के यहाँ फंसे रहेंगे। तो वो आपको किसी ब्रश से या फिर हाथों से ही आपको उसे साफ़ करना होगा, लेकिन आप ब्रश से करते हैं तो बहुत ही बढ़िया साफ़ होगा। तो यहाँ पर इस तरीके से मुझे पूरा ही साफ़ कर लेना है। मैंने पूरा shwetar क्लीन कर लिया है। I hope ये टिप आपको पसंद आई होगी। अब यहाँ पर देखिए, ये टिप हमारी दूसरी टिप। तो यहाँ पर फोक जो स्पून होता है ना, अक्सर करके आप सीधा ही रख देते हैं। तो आज इसे सही तरीके से रखने का तरीका बताऊंगी, जिससे कि आपके घर में सुख शांति बनी रहेगी। तो यहाँ पे सबसे पहले तो ये जो स्पून होते हैं, इन्हें हम ऊपर की तरफ रखेंगे। सुख शांति इसलिए कह रही हूँ क्योंकि जो बच्चे होते हैं ना, अगर वो स्पून निकालने जाते हैं तो उनके हाथों में चोट लग जाती है, और जब चोट लग जाती है तो पता ही है कि घर में कितना बड़ा हंगामा होता है। तो इसलिए स्पून को आप इस तरीके से रखेंगे तो देखने में भी काफ़ी अच्छा लगेगा और आपको निकालने में भी बहुत ही आसानी होगी, और बच्चे भी निकालने जाएंगे तो उन्हें चोट नहीं लगेगी। नहीं तो क्या होता है, जब स्पून ऊपर की तरफ रहता है ना ये फोक वाला, तो हाथों में लग भी जाता है कभी-कभी, जब भी आप जल्दबाजी में निकालना चाहें। और साथ में अगर आप नाइफ़ रखते हैं तो नाइफ़ को भी नीचे की तरफ ही करके रखिए, ताकि बच्चे भी जाएँ तो उनके हाथ में भी ना लगे, और अगर आप भी कभी जल्दबाजी में अगर हाथ डाल रहे हैं तो आपको भी चोट ना लगे। तो I hope कि ये टिप भी आपको यूज़फुल लगी होगी। अब चलते हैं आप अगले टिप की तरफ। तो यहाँ पे ये हमारे चार्जर को लेके है। देखिए, कभी भी चार्जर ऐसे फैला रहता है ना तो अच्छा नहीं लगता है, और आपको इस तरीके से इसे फोल्ड करना है। देखिए इस तरीके से करेंगे तो ये खुलेगा। तो आपको इस तरीके से इसे लेना है और ये जो प्लग है इसके अंदर से आपको इसे फोल्ड करते जाना है और इसके तार में ही इसको फंसा देना है क्लिप को। ये देखिए इस तरीके से मैंने फंसा दिया है। अब ये निकलेगा बिल्कुल भी नहीं। और यहाँ पर देखिए, अगर आप इस तरीके से इसे घुमाएंगे तो यहाँ से ये शॉर्ट होने का डर है। तो आप क्या कीजिए, पहले इसको निकाल लीजिए और फिर इसके ऊपर रख के इसे भी सेम प्रोसेस से हमें घुमा देना है और बीच में फिर से इसे फंसा देना है। तो इस तरीके से आप चार्जर रखेंगे तो देखने में भी अरेंज लगेगा। तो I hope कि ये टिप भी आपको पसंद आई होगी, बहुत ही यूज़फुल टिप है। और फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो यहाँ पर देखिए, ये दिए हैं, जो पुराने दिए होते हैं ना, अक्सर उन्हें हम फेंक देते हैं, तो आप उनका यूज़ भी बहुत ही अच्छे तरीके से कर सकते हैं, कभी भी फेंकेंगे नहीं आप। तो यहाँ पे सबसे पहले गैस के ऊपर इन दियों को रख देना है, दो से तीन दिए रख दीजिए आप। और यहाँ पर इन दियों को आप हल्का सा वॉश कर लीजिए डिटर्जेंट और गर्म पानी से। तो यहाँ पे ये दिए गर्म हो रहे हैं। अब क्या करना है आपको, देखिए इस समय मार्केट में ना क्या होता है, प्लास्टिक के भी चावल आ रहे हैं, तो आज मैं उसी को आपको दिखाऊंगी। तो यहाँ पे ये देखिए, देखने से बिल्कुल भी नहीं लगता है कि ये रियल है या फिर प्लास्टिक के हैं। तो आप क्या कीजिए, इन दियों के ऊपर इस चावल को डालिए। अगर ये प्लास्टिक होंगे तो ये मेल्ट हो जाएंगे और अगर ये रियल वाले चावल होंगे तो बिल्कुल भी मेल्ट नहीं होंगे। और उसके बाद में ये दिए आप क्या कीजिए, ये दिए आप अगर चाय बना रहे हैं तो उसके अंदर डाल देंगे ना तो बहुत ही बढ़िया सा स्मोकी सा फ्लेवर आएगा। या फिर अगर आप कोई सब्ज़ी बना रहे हैं और जिसमें आपको स्मोकी सा फ्लेवर चाहिए तो आप उसमें भी इस दिए को डाल के ढक दीजिए एक मिनट के लिए और बहुत ही बढ़िया सा उसका फ्लेवर इन्हेंस हो जाएगा, बिल्कुल स्मोकी स्मोकी सा लगेगा। तो I hope ये टिप भी आपको पसंद आई होगी। अब चलते हैं अगले टिप की तरफ, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है और ये ले, सभी लेडीज़ को बहुत ही ज़्यादा यूज़ में आएगी। तो यहाँ पे देखिए, ये अक्सर करके हमें चूड़ियाँ बदलनी ही होती हैं। तो यहाँ पर देखिए ये क्या होता है, कभी-कभी ना चूड़ी छोटी होती है तो निकलती नहीं है आसानी से। तो आपको क्या करना है, आपको थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र लेना है और सर्दियों में तो मॉइस्चराइज़र सभी यूज़ करते हैं और सभी के पर्स में होता ही है। तो बस इसे अपने हाथों पे इस तरीके से अप्लाई करना है और उसके बाद में आप कितनी भी छोटी चूड़ी पहन कर रखे हो या फिर कितनी भी छोटी चूड़ी पहनना चाहते हो तो बहुत ही आसानी से ये निकल भी जाएगी। ये देखिए, मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए, तो अभी तो नहीं निकल रही थी, बहुत ही टाइट निकल रही थी, लेकिन अभी बहुत ही आसानी से ये निकल जा रही है देखिए। और आपको मैं दिखाऊंगी, मैं इससे भी छोटी चूड़ी पहनकर आपको दिखाने वाली हूँ। यहाँ पर देखिए, ये इससे छोटी है, जो अभी मैंने निकाली है ना उससे छोटी है, और ये देखिए कितनी आसानी से ये चली जा रही है। तो शादी हुई, पार्टी हुई या फिर कहीं बाहर जाना हुआ तो अक्सर करके लेडीज़ चूड़ी चेंज करती हैं और फिर ये प्रॉब्लम सभी के पास आती है। तो मैं मैं इस तरीके से आपको दिखा रही हूँ। देखिए ये छोटी चूड़ी है और जो भी मैंने निकाली थी वो बड़ी। तो कितनी भी छोटी आप पहनना चाहें ना तो आप बहुत ही आसानी से पहन सकते हैं, बिल्कुल भी हाथों में चोट भी नहीं आएगी और बहुत ही फटाफट होगा। I hope video आपको पसंद आई होगी। अगर ज़रा सी भी यूज़फुल लगती है ना तो प्लीज़ एक लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.